प्यारे बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। जितने भी विद्यार्थी 27 फरवरी को गणित का पेपर देने वाले हैं उनके लिए बहुत ही खास वीडियो लेकर आ चुका हूं। और बच्चों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को गणित के पूरे किताब के जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी प्रश्न को इस वीडियो के माध्यम से कवर करेंगे, जो कि 27 फरवरी के पेपर में पक्का पूछा जाएगा। और बच्चों, एक बात मैं पूरे यकीन के साथ बोल सकता हूं कि जो भी बच्चा ईमानदारी से इस पूरे पेपर का सॉल्यूशन अंत तक देख लेता है तो 27 फरवरी के पेपर में भाई साहब आग लगा देगा। और ये वीडियो देखने के बाद आप सभी का 70 में 70 पक्का हो जाएगा, इस बात की पूरी गारंटी है। बस इतना पढ़ लो, 27 फरवरी के पेपर में 100% यही प्रश्न पूछा जाएगा, इस बात की पूरी गारंटी है। आइए बच्चों, बिना टाइम को वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करेंगे। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर देना। आइए साथियों, सबसे पहला हमारा क्वेश्चन क्या पूछा गया है ध्यान से समझते हैं, और ये क्वेश्चन अब की बार पेपर में पक्का पूछा जाएगा। क्वेश्चन ये बोल रहे हैं कि दो संख्याओं का एचसीएफ यानी कि मस तेईस और एलसीएम यानी कि लस चौदह सौ उनचास है, यदि उनमें से एक संख्या एक सौ इकसठ है तो दूसरी संख्या ज्ञात करिए। अब बच्चों, इस क्वेश्चन को हम कैंसिल करेंगे और ये क्वेश्चन पेपर में कई बार चार नंबर में पूछा जा चुका है। ध्यान से समझिएगा किस प्रकार से हल किया जाएगा। तो बच्चों, हम जानते हैं कि यहाँ पे हमारा क्वेश्चन क्या दिया है, दो संख्याओं के एचसीएफ हमारा दे रखा है, इसी प्रकार से हल करना होगा। एचसीएफ हमारा दे रखा है कितना भाई, तेईस, और हमारा एलसीएम यहाँ पे दे रखा है कितना, चौदह सौ उनचास, एक हजार चार सौ उनचास दे रखा है, ठीक है। और हमारा पहली संख्या, मान लो यहाँ पे पहली संख्या का मान भी यहाँ पे दे रखा है, पहली संख्या इसका भी मान दे रखा है बच्चा कितना दिया है, एक सौ इकसठ दिया है। आराम से हल करेंगे भाई, पूरा सत्तर में सत्तर आएगा, ठीक ना, इस बात की पूरी गारंटी है। अब करना है कि आप सभी को दूसरी संख्या निकालना है। तो बच्चों, हम यहाँ पे एक फार्मूला जानते हैं कि मसा गुणे लसा, ठीक ना, यहाँ पे लिख सकते हैं कि पहली संख्या, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या गुणे दूसरी संख्या दूसरी संख्या बराबर क्या होता है भाई, मसा गुणे लसा, यानी कि एचसीएफ इंटू एलसीएम होता है। ये तो भैया फार्मूला होता है। अब बच्चों क्या करो, पहली संख्या दूसरी संख्या यहाँ पे मान रख दो, दूसरी संख्या हम यहाँ पे एक्स मान लेंगे। पहली संख्या क्या दिया है, यहाँ पे एक सौ इकसठ दिया है, रख दो। दूसरी संख्या हमने एक्स मान लिया, एचसीएफ यहाँ पे मौसम दे रखा है तेईस और यहाँ पे आपका लॉस यानी कि एलसीएम का मान दे रखा है चौदह सौ उनचास। आपको क्वेश्चन में इतना डाटा दे रखा है। अब बच्चों हम क्या करेंगे, यहाँ पे तो गुणा के रूप में है, इसको हम इधर फेंक देंगे तो क्या हो जाएगा, भाग के रूप में हो जाएगा, तो एक्स बराबर हो जाएगा तेईस गुणे चौदह सौ उनचास और बटे का क्या हो जाएगा बाबू, यहाँ पे हो जाएगा एक सौ इकसठ, इस प्रकार से। तो हम यहाँ पे x का मान निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, अब ये देखो ये तेईस में ये सात बार में कट जाएगा, तेईस सात एक सौ इकसठ होता है, सात बार में कट जाएगा, ठीक ना। ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा चौदह सौ उनचास बटे का ये हो जाएगा सात। तो यहाँ से हम x का मान निकाल लेते हैं तो क्या हो जाएगा, ये काटा दो, ये सात दो चौदह और सात सात उनचास, ये दो जीरो सात हो जाएगा। ये आपका क्या हो जाएगा बाबू, आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार से बच्चों आप सभी को सारे प्रश्न बताऊंगा भाई, गारंटी दे सकता हूं कि जो भी बच्चा ईमानदारी से इस पूरे सेशन को अंत तक देखता है ना भाई, तो उसका सत्तर में सत्तर पक्का हो जाएगा, इस बात की पूरी गारंटी है। अब बच्चों यहाँ पे देखो अगला हमारा क्वेश्चन क्या पूछा गया है, ये भी क्वेश्चन बोर्ड के पेपर में कई बार पूछा जा चुका है, यहाँ पे अंक बदल सकता है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम का प्रयोग करके संख्याओं 125 और 25 का एचसीएफ यानी कि मसा ज्ञात करिए। अब बच्चों मसा कैसे ज्ञात किया जाता है, सबसे पहले ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, इसमें हम यहाँ पे सबसे पहले हमारा संख्या दिया गया है ए और बी, मान लो यहाँ पे 125 और यहाँ पे 25 दिया गया है, तो हम यहाँ पे यूज करेंगे यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम। यहाँ पे लिखेंगे हल सॉल्यूशन। हमारे पास दो संख्या दे रखी है, 125 दे रखा है जो कि भैया 25 से क्या है भाई बड़ा है, ठीक ना। हम यहाँ पे 125 को ए मान लेते हैं और 25 को हम बी मान लेते हैं, ठीक ना। इतना करने के बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम लगाएंगे, ठीक ना। यहाँ पे लिखेंगे यूक्लिड यूक्लिड विभाजन प्रमेय से। अच्छा बताओ बच्चों, यूक्लिड विभाजन प्रमेय क्या बोलता है? ये बोलता है कि जब कोई संख्या a होगा ना, इस इस प्रकार का होगा, a बराबर b into q plus r form का रूप का होगा, ठीक ना, इस प्रकार का। ए आपका क्या है, आपका ये बड़ी संख्या, ठीक ना, b क्या भैया इसका भाजक भाग करने वाला, ठीक ना, आर क्या भैया रिमाइंडर है, ठीक ना, और ये क्या भाई जो आपका गुणा करते हो, ठीक ना, इस प्रकार से होता है। अब हम क्या करेंगे, 125 में 125 में आप 25 से भाग करो, कितना बार में कट जाएगा ये बच्चों, कट जाएगा पांच बार में। तो हम इसको इसी को इस यहां से लिखेंगे 125 बराबर, अब देखो ये कितना बार में कटेगा, 25 से डिवाइड करो, ये हो जाएगा बच्चों 25 गुणे पांच प्लस आपका रिमाइंडर कितना बच जाएगा, आर का मान हो जाएगा जीरो। तो बच्चों ये कंडीशन तब तक किया जाता है जब यहाँ पे रिमाइंडर का मान जीरो ना आ जाए। तो जब रिमाइंडर का जब मान जीरो आ जाएगा उस कंडीशन में चरण में जो भी आपका बी का मान होगा, बी का जो भी मान होगा वही से क्या हो जाएगा, मसा हो जाएगा। और अब हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि H C F of H C F of एक सौ पच्चीस और पच्चीस बराबर क्या हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। मैंने बहुत ही सिंपल सवाल ले रखा था, इसी प्रकार से आप सभी को हल करना होगा, एकदम बिल्कुल इसी भाषा में, इसी अंदाज में हल करोगे भैया पूरा नंबर मिलेगा, एक भी नंबर ना कटेगा। ओके, अब चलो अगला हमारा क्वेश्चन बच्चा पूछा गया, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कई बार पेपर में देखने को मिल चुका होगा आप सभी को, कई बार पेपर में पूछा जा चुका है इस क्वेश्चन को।
कैसे हल करेंगे ध्यान दीजिएगा। इसमें क्या करना है, सिद्ध करना है कि पांच माइनस करणी में तीन एक क्या भैया, एक अपरिमेय संख्या है, ये आपको भैया प्रूफ करना है। तो बच्चों कैसे हल करेंगे जरा यहां पर ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले बच्चों जो भी आपको ऐसा क्वेश्चन दिखेगा ना तो क्या करना, आप सभी लोग इसका उल्टा मान लेना। क्या करना, उल्टा। तो हम यहाँ पे मानेंगे कि माना पांच माइनस करणी में तीन एक परिमेय संख्या है। इसमें लिखेंगे इसका सोल्यूशन, ध्यान दीजिएगा। इसमें लिखेंगे माना पांच माइनस रूट तीन एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। अब बच्चों बताओ, जब परिमेय संख्या ये हो गया तो हम ये बोल सकते हैं कि भैया ये देखो पांच माइनस रूट तीन, इसको हम p बटे q के रूप में लिख सकते हैं या a बटे b के भी रूप में भी लिख सकते हैं। जहां पर भैया यहां पे देखो a और b, a और b क्या हो भैया, पूर्णांक होना चाहिए, धन पूर्णांक होना चाहिए। साथ में साथ में हमारा जो b का मान होगा ना, b का मान कभी भी जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, ये आपका कंडीशन होना चाहिए, ठीक ना। इतना चीज, इतना हो गया, इतना हो गया ना। अब एक बात और यहाँ पे देखो, a बटे b, a बटा जो b का मान होगा, यानी कि इसका जब मसा निकालेंगे, एच सी एफ आप a बटा b निकालेंगे, a और b का मसा निकालेंगे तो ये हमेशा क्या आएगा, एक से अधिक ही आना चाहिए, एक कम से कम तो आना ही चाहिए, ठीक ना, इस प्रकार से। अब बच्चों यहाँ पे हम बात करेंगे, यहाँ पे देखो पांच माइनस करणी में तीन एक, एक बटा बी हो जाएगा। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं, इसको एक और भी कंडीशन से लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं कि पांच माइनस ए बटे बी बराबर इसको इधर फेंक दो, ये हो जाएगा रूट तीन, इस प्रकार से लिख सकते हैं, इतना लिख सकते हैं ना। अब बच्चों हम क्या करेंगे, हम इसको एक और कंडीशन बदल देते हैं, इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं कि ए और बी, चूंकि यहां पे लिखेंगे चूंकि ए और बी, ए और बी पूर्णांक है, क्या भैया इंटीजर है, ठीक है, इसलिए, इसलिए अब देखो, इसलिए ए और बी क्या है भैया पूर्णांक है, जब पूर्णांक में पूर्णांक से भाग करोगे तो क्या हो जाएगा, यही तो पूर्णांक ही होगा, इसलिए, इसलिए पांच माइनस ए बटा बी भी पूर्णांक होगा, और पूर्णांक होगा तो मतलब परिमेय संख्या होगा, भी एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है, इस प्रकार से लिख सकते हैं। और अंत में यहां पे लिख सकते हैं अर्थात हम ये बोल सकते हैं, अर्थात रूट तीन एक, एक परिमेय संख्या है। जब वो परिमेय संख्या होगा तो भाई उसी के बराबर तो ये भी है, तो ये भी एक परिमेय संख्या है। अतः हम ये बोल सकते हैं परंतु कथन का विरोधाभास हो रहा है, परंतु कथन का विरोधाभास होता है। यहाँ पे हो रहा है क्यों? क्योंकि भैया रूट तीन क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। इस प्रकार से अतः हम लिख सकते हैं अंत में, अतः पांच माइनस रूट तीन क्या हो जाएगा, एक अपरिमेय संख्या होगा। जब कथन का विरोधाभास होगा तो क्या होगा भैया, अपरिमेय संख्या होगा या होगी, ठीक है। इस प्रकार से प्रूफ कर देना है, ठीक है। चलो होप आशा करता हूं भाई आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए अगला हमारा क्वेश्चन क्या दिया है, बहुत ही खतरनाक क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा कि संख्या छह, बहत्तर और एक सौ बीस का अभाज्य गुणनखंडन विधि द्वारा एचसीएफ और एलसीएम निकालिए। कई बार पेपर में आ चुका भैया, क्या करना आप सभी को, छह, बहत्तर और एक सौ बीस का अभाज्य गुणनखंडन विधि के द्वारा। मैंने आपको एक और क्वेश्चन बताया था, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम के माध्यम से मैंने एचसीएफ निकाला था। इसमें क्या करना भाई, छह का अभाज्य गुणनखंडन निकालो, छह का क्या हो जाएगा, दो गुणे तीन हो जाएगा। इसी प्रकार से बहत्तर का क्या हो जाएगा, बहत्तर का होगा दो गुणे दो गुणे दो, दो दूनी के चार, चार दूना आठ और तीन के चौबीस और चौबीस तीन बहत्तर हो जाता है, इस प्रकार से, ठीक ना। इसी प्रकार से एक सौ बीस का लिख लो, एक सौ बीस का क्या होगा, एक सौ बीस का होगा दो गुणे दो, दो दूनी के चार, चार, चार दूना आठ, दूना आठ, ठीक ना, और तीन के चौबीस और चौबीस पाँच एक सौ बीस। इस प्रकार से इसका क्या हो जाएगा भैया, अभाज्य गुणनखंड हमने निकाल लिया। अब बच्चों हमको क्या करना भाई, हमको क्या करना भाई, इसका एचसीएफ निकालना भाई मस्त। अच्छा एचसीएफ में क्या होता है, कंडीशन क्या होता है कि जो कम से कम मिल रहा है ना, जैसे यहाँ पे दो एक है तो दो यहाँ पे एक ले लो, एक ये इसमें ले लो, एक इसमें ले लो, तो दो यहाँ पे ले लो। फिर देखो यहाँ पे तीन एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, तीन सब में है तो यहाँ पे तीन ले लो, ये हो गया मौसा, क्या हो जाएगा छह। इसी प्रकार से एलसीएम निकालो, इसका एलसीएम। अब देखो जो मिले या ना मिले उसे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे दो गुणे तीन है तो दो गुणे तीन यहाँ पे देखो लिख लो, ऊपर वाला लिख लो, तो दो गुणे दो गुणे दो, तीन इसमें भी है, तीन इसमें भी है, तो यहाँ पे लिखेंगे दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन, तीन दो बार है और एक पांच एक बार है, ठीक ना। इस प्रकार से लिख लो तो क्या हो जाएगा, दो दूनी के चार, चार दूना आठ और तीन के चौबीस, चौबीस तीन बहत्तर और बहत्तर पाँच कितना होता है भाई, गुणा कर लो, गुणा करना पड़ेगा, पाँच गुना दस के जीरो और पाँच सात पैंतीस, एक क्या हो जाएगा पैंतीस एक छत्तीस। इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक ना। एलसीएम तीन सौ साठ और एचसीएफ क्या हो जाएगा, साठ हो जाएगा। इसी प्रकार से हल करना है, ठीक ना। अब चलिए अगला हमारा क्वेश्चन क्या दिया गया बाबू, ध्यान से समझिएगा, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक ना। एकदम बेसिक से समझाऊंगा, पूरा यहाँ पे बताऊंगा, एक भी क्वेश्चन मैं छोड़ूंगा नहीं, ठीक ना। हमारा क्वेश्चन क्या दिया है कि प्रतिस्थापन विधि के द्वारा हल ज्ञात करना है। क्या करना भाई, प्रतिस्थापन विधि के द्वारा हल ज्ञात करना है, ठीक ना। चलिए कैसे हल करेंगे ध्यान दीजिएगा इसमें।
यहाँ पे दे रखा है एक्स माइनस वाई बराबर दो और यहाँ पे फोर एक्स प्लस सात वाई बराबर तीस दे रखा है। तो बच्चों हमको क्या करना है, प्रतिस्थापन विधि के द्वारा इस दोनों इक्वेशन को हल करके एक्स और वाई का मान निकालना है। तो कैसे हल करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पे लिख लेते हैं एक्स माइनस वाई बराबर दो और यहाँ पे हम लिख, लिख सकते हैं फोर एक्स माइनस सॉरी यहाँ पे प्लस सात वाई बराबर तीस, ठीक ना, इस प्रकार से। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक्स का मान यहाँ से निकाल लेंगे, एक्स बराबर क्या हो जाएगा टू प्लस वाई, ठीक ना, इस प्रकार से इसको हम इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं और इसको इक्वेशन सेकंड मान लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, लिखेंगे यहाँ पे एक्स का मान, एक्स का मान समीकरण दो में प्रतिस्थापित करने पर, ठीक इस प्रकार से अब भाई कर लेते हैं। ये हो जाएगा बच्चा, ये फोर हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा टू प्लस में ये वाई प्लस में ये सात वाई बराबर हो जाएगा ये तीस, ठीक है, इतना चीज। अब बच्चा हम करेंगे क्या, यहाँ पे देखो गुणा कर देंगे, ये हो जाएगा आठ प्लस में ये फोर वाई, ये प्लस में कितना होगा बाबू, ये हो जाएगा सात वाई, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका तीस, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा ग्यारह वाई बराबर ये हो जाएगा तीस माइनस में आठ, तो ये बाबू हो जाएगा ग्यारह वाई बराबर ये हो जाएगा बाईस, तो वाई बराबर कितना हो जाएगा बाईस बटे के ग्यारह, तो वाई बराबर हम यहाँ से निकाल सकते हैं दो, वाई का मान कितना आ गया दो। अब बच्चों हम करेंगे क्या, वाई का मान समीकरण एक में रख दो, ठीक ना, यहाँ पे समीकरण एक में रख देते हैं, आइए रख देते हैं, लिखेंगे वाई का मान समीकरण एक में रखने पर, अब वही रखते हैं, तो y का मान समीकरण एक में रखते हैं तो क्या हो जाएगा x बराबर, यहाँ पे देखो ये टू प्लस में y है, ठीक ना, ये हो जाएगा x बराबर टू प्लस में y का मान कितना निकाले थे भाई, निकाले थे दो, तो x पर क्या आ जाएगा दो दो चार हो जाएगा, यानी कि x का मान चार और y का मान दो। इस प्रकार से बच्चों आप सभी को सारे क्वेश्चन को हल करना है, अटेम्प्ट करना है। आगे समझ में चलिए। अब बच्चों अगला हमारा क्वेश्चन क्या दिया, जरा ध्यान से देखिएगा, इसमें दिया है कि दो संख्याओं का अंतर 26 है और एक संख्या दूसरी की तीन गुनी है, तो उन्हें ज्ञात करिए। दो संख्याओं का अंतर आपको दे रखा है भाई कितना 26, यदि एक संख्या दूसरे के तीन गुनी है तो उन्हें ज्ञात करना है। तो सबसे पहले बच्चों क्या करो, यहां पर हम मान लेते हैं कि माना दूसरी संख्या बराबर एक्स, ठीक ना। तो पहली संख्या क्या हो जाएगी बाबू बताओ, पहली संख्या यहां पर हो जाएगी, अब दूसरी की तीन गुनी है तो पहली संख्या क्या हो जाएगी भाई, थ्री एक्स हो जाएगी। अब देखो दोनों का अंतर, दोनों का अंतर कितना दिया है, दोनों का अंतर छब्बीस दे रखा है, तो पहली संख्या में से आप अगर दूसरी संख्या को घटा दोगे तो कितना आ जाएगा, छब्बीस आ जाएगा भाई, ठीक ना। अब ये कितना आ जाएगा, ये टू एक्स बराबर ये छब्बीस, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा भाई, छब्बीस बटे में टू, एक्स बराबर क्या निकाल सकते हो भाई, तेरह निकाल सकते हो, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार से आप सबको हल करना है, ठीक ना। चलो अब अगला हमारा क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर बोल रहा है कि एक और एक आयताकार बाग का अर्ध परिमाप छत्तीस मीटर है, जिसकी लंबाई चौड़ाई से चार मीटर अधिक है, तो बाग की बीमाएं ज्ञात करना है। बच्चों कैसे हल करेंगे ध्यान दीजिएगा, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक ना, कई बार पेपर में पूछा जा चुका है, ठीक ना। सबसे पहले बच्चों हम क्या करेंगे, बाग की बीमाएं मान लेंगे, हम मानेंगे कि माना, माना आयताकार, आयताकार बाग की चौड़ाई एक्स मीटर है, ठीक ना। तो भैया लंबाई कितनी हो जाएगी, लंबाई हो जाएगी एक्स प्लस चार हो जाएगी, क्योंकि भैया चार मीटर अधिक है, ठीक ना। अब बच्चों बताओ कि आयताकार बाग हो या कोई भी आपका समान हो, ठीक ना, आयत का अर्ध परिमाप कितना होता है, ये होता है एक्स प्लस वाई, ठीक ना, एक्स प्लस वाई, तो अर्ध परिमाप, ठीक ना, अर्ध परिमाप मतलब आधा कर दो, ठीक ना, तो क्या हो जाएगा एक्स प्लस वाई का मान यहाँ पे दे रखा है भाई कितना, छत्तीस मीटर, तो हम इसी को लिखेंगे अर्ध परिमाप की जगह पर। आइए लिखते हैं, इसमें लिख देंगे कि बाग का अर्ध परिमाप, बाग का अर्ध परिमाप दिया गया है आपको छत्तीस मीटर दिया है, ठीक ना, छत्तीस मीटर दिया है। अब बच्चा बताओ बच्चों कि अर्ध परिमाप का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई, परिमाप का क्या होता है, टू एक्स प्लस वाई होता है, लेकिन आधा ये ना तो टू से हट जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई हो जाएगा, बराबर ये हो जाएगा छत्तीस। तो यहाँ पे देखो अगर मान लो हमने लंबाई को मान लिया एक्स और चौड़ाई को अगर वाई मानोगे तो क्या हो जाएगा, एक्स प्लस ये हो जाएगा चौड़ाई और वाई का मान क्या हो जाएगा, मान लो ये हम ये वाला एक्स प्लस चार, इतना चीज, ठीक है, इस प्रकार से। तो ये बच्चा क्या हो जाएगा आपका छत्तीस हो जाएगा, ठीक ना। तो अब बताओ क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू एक्स प्लस में चार बराबर में छत्तीस, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू एक्स बराबर छत्तीस माइनस का चार, तो ये क्या हो जाएगा टू एक्स बराबर ये हो जाएगा बत्तीस। तो एक्स का मान हम यहाँ से निकालेंगे सोलह मीटर निकल करके आ जाएगा एक्स का मान, ठीक है। एक्स का मान कितना आ गया सोलह मीटर। कहने का सेंस है बच्चों की चौड़ाई निकल करके आ गया, ये क्या हो गया चौड़ाई हो गया, आपको लंबाई भी निकालना है, तो लंबाई क्या माने थे भाई, एक्स प्लस चार माने थे, ठीक है, हो जाएगा सोलह प्लस चार यानी कि बीस मीटर। इस प्रकार से आंसर हो गया, ठीक ना। इसी प्रकार से हल करोगे, आप चाहते तो एक्स और वाई भी मान करके हल कर सकते थे, ठीक ना, इस प्रकार से। चलिए अब बच्चों अगला हमारा क्वेश्चन क्या दिया है, जरा ध्यान से समझिएगा, ठीक ना, बिल्कुल सिंपल से क्वेश्चन है, ठीक ना। यहाँ पे देखो ये वाला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि समीकरण three x square minus five x plus two बराबर जीरो का विविधकरण निकालना है। क्या करना है भाई, विविधकरण निकालना है। कैसे निकालोगे जरा ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर विविधकरण निकालने का फॉर्मूला क्या होता है बच्चा, ये होता है, सबसे पहले यहाँ पे इक्वेशन को लिखते हैं थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स प्लस टू बराबर जीरो दिया है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम कंपेयर करेंगे x square plus b x plus c बराबर जीरो से तुलना कर दो। जीरो से तुलना करोगे तो क्या हो जाएगा, ए बराबर तीन हो जाएगा, बी बराबर माइनस का पाँच हो जाएगा, सी बराबर प्लस का दो हो जाएगा, ठीक ना, इस प्रकार से। अब चलिए बताओ डी बराबर क्या होता है भाई, विविधकरण डी से क्या होता है, b square minus four a c होता है। बी का मान क्या है, माइनस का पाँच का होल स्क्वायर कर दो, माइनस फोर इंटू ए का मान क्या है भाई तीन और सी का मान क्या है दो। तो ये क्या हो जाएगा बाबू, ये हो जाएगा पचास पच्चीस माइनस चार तीन बारह दूना चौबीस हो जाएगा, यानी कि डी का मान क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। इस प्रकार से हल करना होगा, ठीक ना। चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि द्विघात समीकरण ज्ञात करना है जिसके मूल तीन और एक बटा तीन है। द्विघात समीकरण आपको निकालना है, ठीक ना, जिसके यहाँ पे अल्फा और बीटा का मान दिया गया है, ठीक ना। यहाँ पे देखो दिया गया है अल्फा का मान मान लो दिया गया है कितना भाई तीन, और बीटा का मान क्या दिया है एक बटे तीन। आपको द्विघात समीकरण निकालना है भाई, तो हम यहाँ पे लिखेंगे द्विघात समीकरण। फार्मूला क्या होता है, ये होता है x square minus alpha plus beta into x होता है। आप प्लस में क्या होता है भाई, अल्फा इंटू बीटा बराबर जीरो हो जाता है। ये देखो मूलों का योगफल इंटू एक्स प्लस में मूलों का गुणनफल बराबर जीरो होता है, इस प्रकार से होता है। तो यहाँ पे देखो हम क्या करेंगे, अल्फा प्लस बीटा सबसे पहले यहाँ पे निकालो भाई, आप सबसे पहले अल्फा प्लस बीटा निकाल लेते हैं, तीन प्लस एक बटा तीन, ठीक ना, इस प्रकार से हो जाएगा। तो हम इसका मान निकाल लेते हैं, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तितरी के नौ प्लस एक बटे का तीन, माने कि दस बटा तीन हो जाएगा alpha plus beta. Alpha into beta निकाल लो, ये क्या हो जाएगा थ्री इंटू एक बटा तीन, ये क्या हो जाएगा एक आ जाएगा, माने एक ही होगा, ठीक है, इस प्रकार से। तो इसमें मान रख देते हैं भाई, क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा दस बटे तीन into x plus एक बराबर जीरो। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई और कर लेते हैं, ये क्या हो जाएगा, इसको एल, तीन से एलसीएम कर दो, इसको फेंक दो इधर, ये हो जाएगा three x square minus ten x plus तीन बटे का तीन बराबर जीरो। तो ये क्या हो जाएगा, three x square minus ten x plus three बराबर ये जीरो हो जाएगा। इस प्रकार से आपका द्विघात समीकरण हो जाएगा, ठीक ना। चलिए आशा करता हूँ समझ में आ गया होगा ये भी क्वेश्चन। चलिए अब अगला हमारा क्वेश्चन क्या है कि गुणनखंड विधि से हल करना है, गुणनखंड विधि से हल करना है, ठीक ना। कैसे हल करेंगे ध्यान दीजिएगा। अब हल करते हैं भाई, एक्स का मान निकालना है। यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहे हैं भाई कि सौ x square minus twenty x plus one बराबर जीरो, गुणनखंड करना है, यह भी उसी प्रकार का है भाई, ठीक ना। ये क्या भाई, x square plus b x plus c बराबर जीरो के रूप का है, तो हम इसी का खंड करते हैं, बी का ही खंड करते हैं। गुणा करने पर आपको यहाँ पे एसी वाला मिल जाए और जोड़ घटा के आपको ये वाला मिल जाए। तो क्या करेंगे भाई, कैसे लेंगे, सौ हमको गुणा करके लाना है तो दस और दस लेंगे तो भैया हमको सौ मिल जाएगा, और बीस हमको लाना है भाई तो क्या हो जाएगा, दस प्लस दस लेंगे मिल जाएगा हमको, ठीक ना। इस प्रकार से हल करना होगा। आइए हल करते हैं। ये आपका हो जाएगा सौ एक्स स्क्वायर माइनस बीस को लिख सकते हैं दस प्लस दस, इस प्रकार से लिख सकते हैं ना, plus x into x plus one बराबर जीरो। अब देखो बारी बारी से गुणा कर लो, ये हो जाएगा सौ एक्स स्क्वायर माइनस में ये दस एक्स माइनस में ये दस एक्स प्लस वन बराबर जीरो। और सब में कॉमन कर लो, ये हो जाएगा दस एक्स कॉमन करोगे तो ये हो जाएगा दस एक्स माइनस का वन, फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस का एक कॉमन कर लोगे तो दस एक्स माइनस का वन बराबर जीरो। ये कॉमन होगा दस एक्स माइनस का वन और ये हो जाएगा दस। यहाँ पे हमको क्या करना पड़ेगा भाई, यहाँ पे हमको देखो यहाँ पे दस एक्स हमने कॉमन कर लिया तो टेन एक्स माइनस का वन हो गया। फिर यहाँ पे ये टेन एक्स है भाई, एक्स है, टेन एक्स माइनस वन हो गया, ये हो जाएगा टेन एक्स माइनस वन, इस प्रकार से जीरो, ठीक है। अब दोनों को बारी बारी से गुणा कर लेते हैं तो ये हो जाएगा टेन एक्स माइनस वन बराबर जीरो। एक बार इसको जीरो करो, ये क्या हो जाएगा टेन एक्स बराबर ये वन, एक्स बराबर वन बाई टेन। इसी प्रकार से ये भी सेम ही है तो भाई उसका भी मान क्या हो जाएगा वन बाई टेन ही होगा। <clears throat> यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन क्या दिया है, यहाँ पे देखो अगला नंबर क्वेश्चन ये दिया है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में छह नंबर का आता है। ध्यान से समझिएगा, बिल्कुल बेसिक भाषा में समझाऊंगा भाई, देसी भाषा में समझाऊंगा, ठीक ना। चलिए कैसे हल करेंगे जरा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन आपका बोल रहा है कि दो अंकों से बनी किसी संख्या के अंकों का योगफल नौ है, यदि संख्या का अंक उलट दिया जाए तो बनने वाली संख्या मूल संख्या से पैंतालीस अधिक होगी, तो संख्या ज्ञात करना है, ठीक ना। तो सबसे पहले बच्चों क्या करेंगे, हम मान लेंगे कि माना, यहां पे देखो, माना दहाई का अंक बराबर वाई, एक्स मान लो, ठीक ना, और इकाई का अंक मान लो बराबर वाई। तो हम संख्या बना सकते हैं भाई, संख्या क्या बन जाएगी, संख्या बन जाएगी टेन एक्स प्लस वाई। इतना तो भाई जानते होगे आप लोग बेसिक, ठीक है। अब बच्चों बोल रहा है कि भाई इनके अंकों का योग, अंकों का योग यहाँ पे दे रखा है एक्स प्लस वाई बराबर नौ दे रखा है, इसको आप इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं। अब बोल रहा है प्रश्नानुसार हम यहाँ पे लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है कि अगर, अगर अंकों का पलट दिया जाए ना, संख्या अगर पलट दिया जाए तो जो मूल संख्या हो, होगी ना, मूल संख्या से पैंतालीस अधिक हो जाएगी। अंक जब पलटेंगे तो क्या हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा टेन वाई प्लस में एक्स हो जाएगा, और ये आपका टेन एक्स प्लस में वाई संख्या है। देखो बोल रहा है कि यदि संख्या का अंक उलट दिया जाए तो बनने वाली संख्या, माने ये बनने वाली संख्या, ये जो संख्या है, ये वाली संख्या है, ये संख्या इस संख्या से पैंतालीस अधिक है भाई, ये अधिक है, तो या तो भैया इसमें घटा दो पैंतालीस, नहीं तो इसमें पैंतालीस जोड़ दो, इसमें पैंतालीस जोड़ दो, ठीक ना, इस प्रकार से। अब चलिए इसको इधर लाओ, तो क्या हो जाएगा ten y plus x minus ten x minus y बराबर पैंतालीस। तो ये क्या हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा नाइन वाई माइनस में नाइन एक्स बराबर ये पैंतालीस। तो ये क्या हो जाएगा वाई माइनस एक्स बराबर हो जाएगा फोर्टी फाइव। अरे सॉरी, यहाँ पे क्या हो जाएगा, नौ से भाग कर दो तो नौ पाँच पैंतालीस, पाँच हो जाएगा, ठीक ना। और इसको आप इक्वेशन सेकंड मान लो। अब समीकरण और एक को दोनों को आपस में जोड़ दो, यहाँ पे लिखेंगे समीकरण एक प्लस समीकरण दो जोड़ दो, ये हो जाएगा एक्स प्लस वाई, ठीक ना, मान लीजिए वाई प्लस एक्स मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ बराबर नौ, ये हो जाएगा वाई माइनस एक्स बराबर क्या हो जाएगा भाई पाँच, जोड़ दो तो ये कट जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा टू वाई बराबर हो जाएगा चौदह, तो वाई बराबर क्या हो जाएगा सात, वाई बराबर क्या आ जाएगा सात। अब सात का मान वाई के बराबर किसी भी इक्वेशन में रख दो, पहले इक्वेशन में रख दो, यहाँ पे लिख दो वाई का मान समीकरण एक में रखने पर, तो x प्लस वाई मिल करके भाई नौ बना रहा है, तो x बराबर x प्लस सात मिल करके नौ बना रहा है, तो x बराबर क्या आ जाएगा नौ माइनस सात, तो x बराबर क्या आ जाएगा टू, x बराबर क्या आ जाएगा टू। इस प्रकार से x और y का तो मान आ गया, आपको संख्या निकालना है, तो संख्या क्या हो जाएगी, संख्या माने तो टेन एक्स प्लस में वाई, तो टेन गुणे टू प्लस में सात, तो क्या हो जाएगा बीस प्लस सात सत्ताईस, ये आपकी संख्या हो जाएगी, यही आपका फाइनल आंसर होगा, ठीक है। चलिए आशा करता हूँ समझ में आ गया होगा। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन क्या है, एक भिन्न है, एक भिन्न एक बटा तीन हो जाती है जब उसके अंश से एक घटाया जाता है, और यह एक बटा चार हो जाती है जब हर में आठ जोड़ दिया जाता है, तो भिन्न ज्ञात करना है। तो बच्चों बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन है, कई बार यही पेपर में आ चुका है। कैसे हल करेंगे? सबसे पहले बच्चों हम क्या करेंगे, एक भिन्न मान लेंगे, लिखेंगे यहाँ पे माना भिन्न एक्स बटे में वाई। माना भिन्न क्या है भाई, एक्स बटे वाई है, ठीक है। चलिए भाई अब बोल रहा है कि यदि भिन्न एक बटा तीन कब होगी, जब अंश में एक घटाया जाएगा, ठीक ना। तो पहला शर्त अनुसार लिखेंगे यहाँ पे, प्रथम शर्त अनुसार यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा तभी जाकर पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक ना, क्योंकि एग्जामिनर यही यही देखता है। लिखेंगे प्रथम प्रथम शर्त अनुसार क्या बोल रहा है भाई, x minus y, x minus one बटा में वाई बराबर एक बटा तीन हो जा रहा है। यहां से अब एक पहले निकाल लो, ये हो जाएगा थ्री एक्स माइनस थ्री बराबर ही हो जाएगा वाई, ठीक है। इस प्रकार से इसको आप इक्वेशन, इसको आप इक्वेशन फर्स्ट मान लो, ठीक है। अब चलो द्वितीय शर्त अनुसार क्या बोल रहा है भाई, ये बोल रहा है कि जब भिन्न के हर में आठ जोड़ देंगे ना तो क्या हो जाएगा, उसका मान एक बटा चार हो जाएगा। अब इसको भी हम निकाल लेते हैं, ये हो जाएगा फोर एक्स बराबर ये हो जाएगा वाई प्लस में एट, इसको इक्वेशन सेकंड मान लो। अब करेंगे क्या, अब देखो करना क्या है, इसको दोनों को एक जगह लिख लो, ठीक ना, दोनों को एक जगह लिख सकते हो। यहाँ पे मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, ये हो जाएगा थ्री एक्स माइनस थ्री बराबर वाई, पहला इक्वेशन है, ये हो जाएगा फोर एक्स बराबर वाई प्लस में आठ, ये आपका दूसरा इक्वेशन है, ठीक ना, इस प्रकार से है, ठीक है। अब बच्चों करना क्या है, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपको ये करना है कि भाई या तो y का मान पहले वाले इक्वेशन में रख दो, ठीक ना, y का मान क्या कर दो, पहले वाले इक्वेशन में यहाँ पे रख सकते हो। तो रखने का तरीका क्या होगा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, y का मान इसमें रख दो तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर एक्स बराबर हो जाएगा y का मान क्या है थ्री एक्स माइनस का थ्री प्लस आठ हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर एक्स बराबर ये हो जाएगा थ्री एक्स प्लस में फाइव, इस, इसको इधर लाओगे तो ये क्या हो जाएगा एक्स हो जाएगा फोर एक्स माइनस में थ्री एक्स होगा ना, बराबर ये फाइव हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स बराबर फाइव। एक्स का मान हमने निकाल लिया फाइव, तो एक्स का मान किसी भी क्वेश्चन में रख दो, लिख देंगे यहाँ पे एक्स का मान, दिख रहा है कि नहीं, एक्स का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, ये दो में रख दो तो क्या हो जाएगा फोर गुणे फाइव बराबर वाई प्लस एट, तो पंचों के बीस बराबर वाई प्लस आठ, तो वाई बराबर क्या हो जाएगा बीस माइनस आठ, बीस माइनस आठ तो क्या हो जाएगा भाई वाई बराबर हो जाएगा आपका बारह, वाई बराबर क्या हो जाएगा बारह हो जाएगा और एक्स बराबर हो जाएगा आपको पाँच। इसी प्रकार का आप सभी का यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी, तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। जल्द ही मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।